फिल्म की शुरुआत जंगल के बीच में दूरदराज के घरों में चित्थियां पहुँचाने वाले डाकिये से होती है वो एक घर में पहुँचता है जहां एक औरत खुन से सने कपड़े धो रही होती है वो दर्वाजा खटखट आता है लेकिन वो औरत तेज म्यूज़िक की वजह से उसे सुन नहीं पाती उसी समय डाकिये को अचानक घर के तहखाने से अजीब सी चरुमराहत की आवाजे सुनाई देती है उसे लगता है कि अंदर कोई फसा हुआ है वो लकड़ी का बेरिकेट खुलता है और अंदर जहांपता है अभी उसे अचानक कोई बेरहमी से अंदर खींच लेता है अब सीन 30 साल बाद में बगल जाता है जब युवाओं का एक ग्रूप केम्पिंग के लिए जंगल की ओर जा रहा होता है इस ट्रीप को अफलाइं वेकेशन कहा जाता है जहां इन युवाओं को उनके माता पिता ने इंटरनेट और डेजेक की लट के कारण भेजा है उनके पहुँचने पर मानेजर उनका स्वागत करता है और कहता है कि ये उनकी लट पर काभू पाने और प्रकृती के करीद जाने का एक सुनहरा आफसर है पचास इवाओं को टीमों में डिवाइड किया जाता है हर ग्रूप को एक गार्डियन सौंपा जाता है फिर उन्हें अपने फोन वापस करने और ट्रिप के लिए तैयार होने के लिए कहा जाता है जंगल के एक केविन में हम 30 साल पहले की उसी औरत को देखते हैं लेकिन अब वो बहुत बुरी हो गई है उसने एक उरन का शिकार किया है और उसे तहखाने में खीचने की कुशिश कर रही है बदकिसमती से वो फिसल कर तहखाने में गिर जाती है फौरण वहाँ एक मॉंस्ट्रोस प्रियेचे आता है और एक पल में ही उस औरत को मार देता है अगले सीन में सभी युवा जंगल में तीन दिन की पैदल सफारी के लिए तैयार हो रहे हैं फिर हम काउंसलर इजा के ग्रुप को देखते हैं जिसमें पांच युवा शामिल हैं शाम जोसिया, अथलेटिक डैनियल, सुनहरे बालों वाली चंचल एनलिया, गेमे जूलिक और बार्टिक नाम का एक गेलर का उनके जाने से पहले एक लोकल प्रीस्ट यानी पादरी वहाँ एक शांदार कार में आता है और सभी को वेलकम करता है वो कहता है कि आधुनिक तक्नीक बच्चों के लिए सबसे बड़ा खत्रा है और उमीद करते है कि वे अपनी लगप पर काभू पालेंगे वो सभी युवाओं के लिए प्रार्थना करता है और उनके सेलफोन और लेप्टॉप पर पवित्र जलबी चिरखता है इसके बाद इजा का ग्रूप केम्पिन के लिए निकल पड़ता है और इस दोरान जूलिक जोसिया में इंट्रेस्ट दिखाता है वो कहता है कि उसका नेकलस उसे टर्मिनेटर T-800 की याद दिलाता है ये सुनकर जोसिया हस्ती है और बताती है कि ये उसके परिवार की यादगार बस्तु है इस बीच डैनियल इनेलिया के साथ फ्लट करने की कोशिश करता है लेकिन बार्टिक लगातार उसे बीच में रोपता है चिलकर डेनियल बार्टिक पर ये विरोधी कमेंस करके उसका इंसल्थ करना शुरू कर देता है. फिर दोनों के बीच हाथ हपाई हो जाती है और डेनियल बार्टिक को जमीन पर धकिल देता है जिससे बार्टिक के पेर पर चोट लग जाती है. लकिली मामला बढ़ने से पहले दूसरी लूप बीच में आ जाते हैं और उन्हें अलग कर देते हैं कुछ देर बाग जब जूरिक कुछ दूरी पर पेशाव के लिए जाता है तो उसे एक फटा हुआ हिरन का शब दिखाई देता है ये सोचकर कि कोई बड़ा जानवर पास में है वो डर जाता है और सभी को जाँच करने के लिए बुलाता है लेकिन इजा समझाती है कि ये शिकारियों द्वारा बिच्छाया गया एक जाल है और उन्हें आगे चलते रहने का निर्देश देती है जोसिया फिर इधर उधर देखती है और एक पीव के पास जीव से हाथ की जलग देखती है वो डर जाती है लेकिन वो चुप रहती है और किसी को नहीं बताती वो इसे प्रकृती का ही एक हिस्सा मानती है बाग में प्रुप जंगल के बीच में अपना कैम्प लगाते है फिल वे आग जलाकर चारो ओर बैठते हैं और एक दूसरे को अपने जीवन के बारे में साचा करना शुरू करते हैं जूलिक ने खुलासा किया कि वो एक गेम है और उसका यूटीब चैनल एक मिलियन सब्सक्राइबर वाला है वो अकसर गेम खेलने के लिए स्कूल शोर देता था जिससे उसके माता पिता नाराज हो जाते थे वो आगे बताता है कि वो पांच शलाक डॉलर के इनाम वाली प्रतियोगिता के लिए कोरिया जाने वाला था हाला कि उसके माता पिता ने मना कर दिया और उसे इस कैंपिंग ट्रुप पर भीज दिया रात में सभी सुझाते हैं लेकिन डैनियल मेचैन महसूस करता है इसलिए वो स्मोप करने के लिए पास की जील पर जाता है कुछ ही देर बाद एनलिया भी उसके साथ आ जाती है और भू भी स्मोप करना शुरू कर देती है फिर दूनों फलट करना शुरू करते हैं उनकी बातचीत के दोरान एनलिया को पता चलता है कि डैनियल अभी भी कुवारा है वो उसे उसके जीवन की सबसे अच्छी रात देने का फैसला करती है और उसके साथ इंटनेट हो जाती है उनके खत्म होने के बाद एनलिया अपने टेंट में वापस आ जाती है जबकि डैनियल अपने जीव से चिपाया हुआ फोन निकालता है और डीटिंग एपर लड़कियों को स्वाइप करना शुरू कर देता है इस बात से अंजान की कोई उसके पीछे चिपा हुआ है कुछ ही सेकंड बाद शरीर पर फोड़े फुंसियों वाला एक विकृत विशालकाय आदमी डैनियल पर हमला करता है वो उसे बड़े वेरेमी से बार बार पेड़ पर पटक पटक कर मार डालता है अगले सीन में हम जोसिया को अपने परिवार के साथ ही क्रूल टूपर देखते हैं जो बहुत खुश दिख रही है वो अपनी बेहन के साथ पिछी सीप पर खेल रही है जबकि उसके पापा उसकी मा के साथ सेलफी ही रहे है ज्यान हटने की वजए से उनकी कार का भयानक आक्सेडन्ट होता है तब ही जोसिया एक बुड़े सपने से जाकती है और ऐसा लगता है कि उसका पूरा परिवार उसका आक्सेडन्ट में मर गया इसके बाद फ्रूप लंबी पैदल सफर के एक और दिन की तयारी करता है लेकिन उन्हें डैनियल कही नहीं दिखता हर कोई चिंतित हो जाता है और एनलिया बताती है कि उसमें उसे कल रात जील पर देखा था इसके बाद इजा अनांस करती है कि उन्हें अलग हो जाना चाहिए और डैनियल की तलाश करनी चाहिए जूलिक डरा हुआ है और बताता है कि कैसे डरावनी फिल्मों में जब ग्रूप लिखर जाता है तो हर कोई मर जाता है वो सुझाव देता है कि वे साथ रहें लेकिन हर कोई उसकी सलाह को नजर अंदास कर देता है इजा, जोसिया और जूलिक फिर डैनियल की तलाश में आगे निकल जाते हैं जबकि अन्यदू उसके वापस लोटने की स्थिती में पीछे रह जाते हैं कुछ ही समय बाद तीनों फिल्म की शुरुआत में दिखाई देने वाले घर में पहुंचते हैं वे मदद लेने के लिए अंदर जाने का फैसला करते हैं लेकिन वहाँ कोई नहीं मिलता फिर में इधर उधर ताक चांप करना शुरू करते हैं और आखिरकार बेस्मेंट में घुस जाते हैं जहां वे डैनियल सहित कई लाशों को देखकर काफी डर जाते हैं इससे पहले कीवे कोच कर पातेक वहीं विक्रत विशालकाय आदमी उसी घर में पहुंच जाता है अब भूप को बेस्मेंट का दर्वाजा बंद करके चिपना पड़ता है जुलिक लाशों की गंद से लगभग उल्टी करने लगता है लेकिन इधर उससे रोपती है कुछ देर बाद हत्यारा भी बेस्मेंट में आता है जिससे डर कर भूप के सबी लोग खिटी से भागने की वेतावी से कोशिश करते है जोसिया और जूलिक भागने में सफल हो जाते हैं लेकिन जब इजा भागने की कोशिश करती है तो वो देखती है कि डैनियल का फोम उसकी जेग में बज रहा है फोम पाने के लिए इजा पीच्छी रह जाती है और उस राक्षस से लड़ने के लिए तयार हो जाती है लेकी नफसोस के लिए उसकी एक गंभीर गलती साबित होती है क्योंकि हत्यारा आसानी से इजा पर हावी हो जाता है फिर वो इजा का सिर काट कर बेस्मेंट के बाहर जोसिया और जूलिक के पैरों पर फिक देता है ये देख दूनों तुरंत वहां से भाग जाते हैं इस बीच एनिलिया और बाटेक जील के किनारे बात कर रहे हैं बाटेक अपने गेह होने के सिंगर्षों के बारे में बताता है वही एनिलिया भी अपने सिंगर्षों के बारे में चचा करती है जैसे कि कैसे हर कोई सुचता है कि वो एक मूर्ख और आसान औरत है जब वे बातचीत में तल्मीन होते हैं तो विक्रित हत्यारा अचानक वहाँ आता है और पीछे से एनलिया के सिर में एक मेटल रॉड गुसा देता है इससे उसकी मौके पर ही मौत हो जाती है जबकि दरा हुआ बातिक वहाँ से भाग जाता है और एक चच में पहुँचता है दूसरी तरफ जूनिक और जोसिया जंगल के बीच में एक घर पर आते हैं जहां उनकी मुलाकात एक बूरी शक्स से होती है वो शक्स उन्हें अंदर बुलाता है और दूलों उसे उस विक्रित राक्षस के बारे में बताते हैं जिसने उनके दोस्तों को मार डाला वे घबराए हैं और उससे फोन मानते हैं ताकि वे पुलिस को कॉल कर सकें हाला कि बूरा शक्स उन्हें शांत करता है और कहता है कि उसके पास फोन नहीं है तब पता चलता है कि वो वही डाकिया है जिस पर 30 साल पहले हमला हुआ था घटना में उसने अपने पेर खो दिये थे लेकिन किसी तरह वो भागने में सफल रहा फिर उस गुढ़े डाकिया ने खुलासा किया कि एक नहीं बलकि दू विशालकाय हत्यारे हैं वे जुर्वा भाई हैं जो कभी सामान्य बच्चे थे लेकिन एक दिन जंगल में खेलते समय उन्हें एक दूर्खटनाग्रस्त विमान के मलबे में एक अजीब पत्थर मिला जुर्वा बच्चे पत्थर लेकर घर चले आए रात में पत्थर से एक काला तरल निकला और जुर्वा बच्चों की शरीर में प्रवेश कर गया जिससे वे खुरूर मासाहरी बन गए उनकी मा अगली सुबह अपने बेटों को उनके कुट्टे को खाते हुए देखती है फिर उसने उन्हें तहे खाने में बंध कर दिया और उन्हें किलाने के लिए वो हमेशा जानवरों का शिकार करती रही ये कहने के बाद गुड़ा शक्त सुझाब देता है कि वे वही रही क्योंकि उसके पास हथियार और खाना है जूलिक का मानना कि ये एक अच्छा विचार है हाला कि जोसिया जोड देकर कहती है कि वे बिना कुछ किये नहीं रह सकते वो डैनियल का फोन वापस लेने और पुलिस को बुलाने का फैसला करती है जिससे जूलिक के पास उसका पीछा करने के अलावा और कोई विकल्ट नहीं रह जाता दूसरी तरफ बाटेक उस पादरी से मिलता है जिसे हमने मूवी के शुरू में देखा था बाटेक पादरी को पागलों की तरह पुली कहानी समझाता है और पुलिस को बुलाने के लिए फोन मानता है पादरी दावा करते है कि उसके पास एक फोन है लेकिन इसेरियो में कोई सिगनल नहीं है हाला कि कुछ सिकन बाद टीलिफोन बजना शुरू हो जाता है जिससे उसका धोखा उजागर हो जाता है फिर पादरी तेजी से बाटिक के सिर पर बार करता है जिससे वो बेहुश हो जाता है खूरी दीर बाद बाटिक कुद को एक कुरसी से बंधा हुआ और मून बंध किये हुए पाता है पादरी उसके सामने बैठता है और बूर जांच करने जाता है अचानक विकृत हत्यारा उसके पास आता है जो पादरी की खूपड़ी को कुचल देता है और उसकी हत्या कर देता है फिर हत्यारा पादरी के शरीर को टुकरों में काटने के लिए लकड़ी के टुकरे का उप्योग करता है जच के अंदर बाटिक खुद को चुराने में काम्याब हो जाता है जब वो किसी के आने की आवाज सुनता है तो वो कनफेशनल बॉक्स में छिपने की कोशिश करता है लेकिन हत्यारा उसे ढूंड लेता है इस बीच जोसिया और जूलिक फोन को वापस लेने के लिए हत्यारे के घर पहुंचते हैं प्लान ये था कि जूलिक को कुछ शोर करके हत्यारे का ध्यान भटकाना है जबकि जोसिया फोन को हत्याने के लिए तहकाने में गुसे जाने से पहले जोसिया जूलिक को अपनी हिफासत के लिए एक चाकु थमाती है और उसे चूनती भी है इससे जूलिक का आत्म विश्वास इतना बढ़ जाता है कि वो सीधा सामने के दरवाजे पर जाता है और राक्षस को बाहर आने की चुनौती देता है हत्यारा जल्द ही सामने आता है और जूलिक उससे लड़ने की कोशिश करता है इस बीच जोसिया बेस्मेंट में जाती है और डैनियल का फोन धून्टी है वो आखिरकार फोन को ढूंढ ही लेती है लेकिन जल्थी उसे एहसास होता है कि हत्यारा अब उसे घूर रहा है जब उसे लगता है कि वो अपनी मौत को देख रही है तभी जूलिक आता है और राक्षस को चाकु मार देता है लेकिन ऐसा लगता है कि उसके वेजान शरीर पर इसका कोई असर नहीं होता हत्यारा जोसिया को एक तरफ फिक देता है जिससे वो बेहोश हो जाती है फिर हत्यारा अपना ध्यान जूलिक की ओर मोड़ता है और उसके चेहरे के मास को बेरहमी से काटता है बेहोश होने पर जोसिया फिर से अपने परिवार के साथ हुई दूर्खटना का सपना देखती है वो देखती है कि उसके पिता उसका अक्सिडंट में बच गए हैं लेकिन गंभीर रूप से खायल है वो हांट रहे हैं और मदद के लिए बिनती कर रहे हैं लेकिन पूरी कोशिशों के बावजू जोसिया अपने पापा की मदद नहीं कर पाती अब ही वो बेस्मेंट में जाती है और खुद को जंजीरों में जकड़ा हुआ पाती है वो जूलिक को पास में देखती है जो बुरी तरे खायल है और उसके पेट में चाकू घूपा गया है फिर वो अपनी जेव से डैनियल का फोन निकालती है लेकिन उसकी बैटरी जल्दी खत्म हो जाती है और बंद हो जाती है असहाई महसूस करते हुए जूलिक उसे खत्म करने के लिए कहता है ये कहते हुए कि वो अब दर्द सहन नहीं कर सकता फिर जोसिया रूती है और नचाहते हुए भी वो चाकू को उसके पेट में गुमाती है जिससे जूलिक की पीरा हमेशा के लिए खत्म हो जाती है इसके बाद जोसिया खुद को जंजीर से मुप्त करने के लिए चाकू का इस्तेमाल करती है सबसे पहले जोसिया बेस्मेंट की खिर्की से भागने के बारे में सूथती है लेकिन जब उसे अपने सभी मृत दोस्तों की याद आती है तो उसे एसास होता है कि वो इन राक्षसों का सामना किये विना नहीं जाएगी उपर जोसिया को कमले में एक विशाल चाकू पड़ा हुआ मिलता है और वो उसे लेती है वो दीखती है कि जूबार आक्षस बच्चों में से एक विस्तर पर खर्राटे ले रहा है जबकि दूसरा घर पर नहीं है प्रतिशोद से भरी हुई जोसिया राक्षस को बार-बार तब तक चाकू मारती है जब तक कि वो आखिरकार हिनना बंद नहीं कर देता फिर वो उस चगह से निकल जाती है और भाग जाती है इस बीच बूरा गाकिया अपने घर के अंदर होता है तब ही कोई दर्वाजा खट-खटाता है ये मानते हुए कि ये जूबार आक्षस ही होंगे वो अपनी बंदूख पकड़ता है और दर्वाजे पर कल बार गोली चलाता है लेकिन जब वो जांच करने जाता है तो उसे बाटेक की लाश मिलती है जो वास्तब में हत्यारे के चंगल से बच निकला था और उसे गले लगा कर अपने साथ कारी से ले जाता है लेकिन जल्द ही उन्हें सड़क पर दूसरा हत्यारा पड़ा हुआ दिखता है पुलिस कर्मी को लगता है कि कोई मर चुका है जोसिया के मना करने के बावजूद जांच करने के लिए और उसे बाहर निकलता है जब पुलिस कर्मी हत्यारे को हिंते हुए देखता है तो वो अपनी बंदूप निकालता है और गूली चलाने की कोशिश करता है लेकिन ऐसा करने से पहले हत्यारा उसे कुलहारी से आसानी से कार्ट देता है जिससे उसकी दर्दनाक मौत हो जाती है फिर वो कार के उपर चड़ जाता है और जोसिया को चाकू मारने की कोशिश करता है लेकिन जोसिया ड्राइवर की सीट तक पहुंचने में काम्याब हो जाती है और समय रहते कार स्टार्ट कर देती है इससे हत्यारा जमीन पर गिर जाता है और जोसिया इस मौके का फायदा उठा कर उसे कई बार कुचल देती है ये आश्वस्त होने के बाद कि वो हत्यारा वास्तव में मर चका है वो वहाँ से भाग जाती है अगले सीन में दूशराबी रात में सड़क पर पढ़े उस हत्यारे को देखते है ताजू की बात है कि वो हत्यारा अभी भी जीवित है और किसी तरह उठने में काम्याब हो जाता है वहाँ घर पर पता चलता है कि उसका भाई भी चाकू के वार से बच गया है फिर वो अपने विस्तर से उठता है और अपने घर के बाहर पुलिस की रोशनी को देखता है